फिट वेल दोस्तों आझ हम इस्वीटी बात करने वाले हैं कि क्या डिफरेंस होता है अगर आप हाइर होते हो शीपगे एस लग इस वीडियो में तो देखते रहिए लुट वीडियो आज हम लोग बात करने वाले जैसे मैं आको बताया कि क्या डिफरेंस रहेगा अगर आप एक एजिंसी के थुरू होते हो एक किसी भी क्रूज बताता हूं मैं आपको क्या क्या facts होते हैं बात करते हैं इसमें ठीक है तो सबसे वहले हम लोग बात कर लेते हैं हमारा many doctor of company get through higher oro to carries only value well company through get up higher instructional class interviews will now lie there most likely interviews will be online on Skype interview mostly and sometime what happens is the company recruiters and they do come to the country or on the regular basis in the year like three to four times and you will be given a date during the time of interview and you have to go to the particular place for the interview okay I am your second interview for that is going to be our main interview to intimate yoga most likely इंटर्वीज इस गोई टो बी ऑन लाइन लिए से मेरा हुआ था मैं दोनों इंटर्वी ऑन लाइन ही वह थे स्काइप पे फस्ट एचार इंटर्वीज में आपका जौब प्रोफाल इंटर्वीज होता है वह तो दोनों आपके ऑन-लाइन हो जाएंगे ठीक है अब एजेंसी में क्या होगा यह दोनों चीज़े वैरी करती है एजंसी तो एजंसी मोस्त लाइकली एजंसी क्या होती है इफ यह अन लीविज नेरबाय तो दे एजंसी ऑफिस वह बीजिए अगे लेकर चलते हैं इसके बाद आपका में इंटर्वी अगर एचार के थू हो रहा है तो दो पीपल्स आर रही वेरी स्मार्ट पीपल्स तो यह बीजिए नोग पीपल्स अगे लिए टो आपका इसके लाइचार बॉल रहा है तो जापी कोशंच जोने वाले इंट्वाल रहा है इंट आपका मतलब एक नमल इस तंडर्यकों पूचिए जाएंगे आपसे आपसे आपस आपसर करते हो तो आपसे आपसे आप प्राप्लम कहां पी श्टार्ट होती है आपके सब कुछ इंटर्वीव क्लियर हो गया है आप सेलेक्ट हो गया हो नाओ इस यह गोई तो एजन्सी आप सेना सो मैने केसी एवन दो इन एन डिपार्टमेंट एक्चुली ओके इस गोई एजन्सी तो आपको जो सेलरी पैकेज होता है एस कंपेर्ट इस टेंटर्ट सेलरी पैकेज जो आपको शिपे मिलना चाहिए अगर आप जा रहे हो डारेक्ट कंपनी के तुरू तो उसमें डिफरेंस होने वाला है कुछ तो तो तीन सो दॉलर का ठीक है वेल बिकॉस कंपनी चैड़Wow मतलग कंप से कंप से कम केज में इंप्लॉई संब शक्राइब रहे है इसलिए क्लोट करते है जो एजेंसी की जो होती है वो जादा तर employees जो प्रोवाइड करती है shipping industries को कम से कम मतलग कम से कम salary package में employees को प्रोवाइड करती है ठीक है तो इसलिए agencies जो हायर की जाती है countries to countries ताकि जो company है जो shipping industries उनको कम पे करना पड़े तो इसलिए जो difference है वो देखा गया है कि जो difference मैंने खुछ से देखा है मेरा एक फ्रेंड है चुडाइड कंपनी के थ्रू सिलेक्ट हुआ तो इसलिए पेकेज वा एक्टुली डिफ्रेंट आफ माइग है वो एक्टेट थू एजेंशी लिए जाले पैकेज वाजस तो दोनों को ऊसमें सेलिए पैकेज इफरेंट था एजेंसी में स्को 300 कम मिले थे well on the same basis अगर वो कंपनी थू हायर हुआ था तो इसको 300 दॉलर्स जहाद है मिलेते सेलरी में ठीक है for the first contract okay I don't know how it goes but it went like that फिल्सकी बात आता है कि अगर आप अगर आप एजएंसी के थू करते हो दें एजएंसी आप एवे डॉक्यमेंट यह थे आप विजए आप पैसा होता है वह बहुत जाद लगता है और कंपनी साइड आपका पैसा होता है आपका मेरिकल जो पेइमेंट होती है जितना अप मैडिकल खर्चा आता है वह सारा-सारा आपको जो है वो कंपनी बाद में रियंबर्स कर देती है आवन यह फर्स कांट्रैक्ट ओके तो एजन्सी जो थिरू अगर आप जाते हैं तो यह यह आपको बेनिफीड भी हो सकता है स्टार्टिंग में जब आप इंटर्वी आप फ्राम से क्लियर कर सकते हो because they are going to be a Indian people will be taking your interview so you will be more comfortable okay actually I'm giving them an interview but on the other side if you are giving interview on the HR basis like on the company HR then definitely those people are foreigners okay and you might you might will feel some uncomfortable and you might will face some difficulty to understand their English language because it is not a different language it is the same quite simple language English but their accent is little bit different so it so a fresh people they might will face a some a some a very little amount of you know confusion what they are saying okay it is like that so map about an achat okay yeah he just easy to have which and points you have a lot of important well agencies get through but boss are you see companies and say cruising where in some of the department they do not hire through the HR okay own HR of the company you have to go through agency okay you boss has a department in Japan just a house keeping ho gay at the key key FMB ho gay most likely Kota agency through you have because they want a people in hundreds so HR company department ho Tata hey recruitment department who her hundreds ka to Naili Sikta Naili Sikta Naili Sikta Naili Sikta Naili so most likely to budget departments so Taya was Kjotcha hiring Ota was a agency Katiya but HR B करता है ठीक है it depends it really depends अप कैसे अप्लाइ करते हो ठीक है so i hope guys you like the video and if you like the video then please make sure you hit the subscribe button down below and press the bell icon so you never miss the future updates from me okay अगर अगर आप उसे personally बात करना चाहते हो instagram पे तो my instagram link is given into description below you can message me there you can follow me too okay so whatever is your personal questions are you can ask me out there how was the video please tell me in the comment section अप्शे अच्छे लगता है अप्छे अच्छे कमेंच करते हैं questions पुशते हैं it really enhance my knowledge is that because there are so many questions which like I don't know okay जब आप मुझसे पूशते हो तो I do research about them or कुछ चीज़ जोती है मतलब नोटीस नहीं करते हैं न कोई-कोई वो questions आप लोग पूशते हो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है ठीक है तो I'll see you in the next video देखिए बाबाई